दोस्तों हमाश्कार मैं मुकेर जोशी इंडिया इंश्टूट आप एक्सेलेंस से फ्रेंड्स आज इंशॉरंस के दुनिया में आप जो भी कंपनी को आप रिप्रेजेंट करते हो समझे आप LIC को रिप्रेजेंट कर रहे हो देखिए हमारे कॉंपिटिटर कौन है और हमारे कॉंपिटिटर कौन से प्रोड़क्त के साथ मजबूती से मार्केट में काम कर रहे हैं और इसके जानकारी अगर हमारे पास है तो हम भी उसी के रिलेवेंट हम लोग प्रोड़क्त बना सकते हैं कुछ अलग-अलग product को mix करके हम बहुत अच्छे तरीके से compete कर सकते हैं। लेकिन हमारे पास जो product है, उस strength हमको मालूम है। लेकिन हमें ये तो पता होना चीए कि आज कोई private company है, आई-स-ई-स-ई है या बिरला है, या टाटा है, जो भी company हैं, ये सारी company के पास कौन से top के product है, अच्छे product, एक दो product, हर company के अच्छे हैं और अच्छी तरह से बीक रहे हैं। तो क्या हम किस तरह से इसको compete करें, किस तरह से हम लोगों के सामने combination बनाने पड़ेंगे, वो combination लेके हम उनके पास जाए। या तो एक तरीका है, कि जितनी भी 25-27 company हैं, उन सारी company के product आप खुद study करने लग जाओ, दूसरा तरीका है, कि हम लोगों ने ये study करके रखा हुआ है, और बहुत सुन्दर एक program हमने बनाया है, और उसका नाम है insurance products master. insurance industry में जितने भी अच्छे product है, उसके mastery किस तरह से की जाए। और ये program दो दिन का, मैं और हिरेन भाई लेके आपके बीच में आरे 29 और 30 माई 2021 को, दो दिन के अंदर में, आपको total मिलाके 12 घंटे के अंदर में, हम लोग अलग-अलग company के top product की comparison के लिए, हमारे product कौन से है, और किस तरह से हम उसको compete कर सकते हैं। Even we should learn lot of things, actually मैं ये सब private company के product के बारे में जानकारी लेने के लिए मैं study कर रहा था, लेकिन साथ-साथ में मुझे उनके कुछ अच्छे शब्द पता चले कि presentation में हम किस तरह के उनके शब्द यूज़ कर सकते हैं। तो हमारा presentation और मजबूत बन सकता है।